दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में फेसबुक ऐप जो है वो बार बार अपने आप ही बंद हो जाता है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे, ये इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। अगर आप फेसबुक लाइट यूज़ करते हैं तो भी ये स्टेप्स फॉलो कर सकते हैं। अगर आप फेसबुक का मेन ऐप जो होता है ऑफिशियल वो भी यूज़ करते हैं तब भी आप इस स्टेप्स को फॉलो कर सकते हैं जो हम यहाँ पे बताएंगे। ओके, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जाना है अपने फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको यहाँ पर लिख करके सर्च कर लेना है फेसबुक। अगर आप फेसबुक लाइट चलाते हैं तो फेसबुक लाइट सर्च कर लीजिए। ओके, और यहाँ पर आपको देख लेना है, अगर आपके में फेसबुक ऐप जो है वो बहुत ही आउटडेटेड है, आपके में अपडेट आया हुआ है, तो आपको सिंपली फेसबुक अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आप यहाँ पे होम कर लीजिए और चले जाइए अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद आप यहाँ पे नीचे की ओर स्क्रॉल करिए। नीचे की ओर स्क्रॉल करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐप्स का, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे मैनेज ऐप्स पर क्लिक करिए। मैनेज ऐप्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऐप्स की लिस्ट दिखा देगा। अब आपको यहाँ पे फेसबुक या फिर अगर आप लाइट यूज़ करते हैं तो लाइट लिख करके सर्च कर लेना है या फिर ढूंढ लेना है। उसके बाद आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो है क्लियर डाटा पर क्लिक करना है और मैनेज स्पेस पर क्लिक कर लेना है। मैनेज स्पेस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्लियर पे क्लिक करना है। आपको ध्यान रखना है ये आप सेलेक्ट ना करिएगा अकाउंट्स एंड सेटिंग्स। अगर आप ये भी सेलेक्ट कर लेंगे तो आपकी आईडी वगैरह जो लॉगिन होंगी वो आपकी जो है लॉग आउट हो जाएंगी, आपको फिर से लॉगिन करनी पड़ेगी। ठीक है, तो आप इस पर ना क्लिक करिएगा और यहाँ पे आप क्लियर पे क्लिक करिए तो ये क्लियर डाटा हो जाएगा इसका सक्सेसफुली। उसके बाद आप यहाँ पे बैक कर लीजिए, आप चेक करिए आपके में वो प्रॉब्लम फिर से आ रही है कि नहीं। अगर अभी भी आ रही है आपको वो प्रॉब्लम तो आपको क्या करना है, आप एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लीजिए या फिर रीबूट कर लीजिए। ओके, और इसके अलावा आप अपने फ़ोन में सिस्टम अपडेट चेक कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पे आप अपनी फ़ोन में सेटिंग्स खोलेंगे तो आपको अबाउट फ़ोन का एक ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इस टाइप से दिखा रहा है, जैसे यहाँ पे मी you I version, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इस टाइप से अगर आपके फ़ोन में अपडेट आया होगा तो आपको दिखा देगा। तो आपको जो है अपना सिस्टम अपडेट कर लेना है। अगर आपका कोई और फ़ोन है तो आपको डायरेक्टली जो है थोड़ा सा ऊपर नीचे कहीं पर सिस्टम अपडेट टाइप से दिखा देगा ऑप्शन, तो आपको अपना सिस्टम भी अपडेट कर लेना है। और इतना सब करने के बाद आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।